Hello everyone, welcome back. मैं ज्योति शर्मा एक और नए वीडियो के साथ, और आज का हमारा वीडियो बेस्ड है Hilaire Belloc के ऐसे पर, जिसका टाइटल है On an Educational Reform. देखिए, ये जो हमारा आज का ऐसे है ये educational reform पर बेस्ड है, यानी जो हमारे राइटर है ना, उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है एजुकेशनल, जो हमारा आज का जो करिकुलम है, जो हमारे सब्जेक्ट्स होते हैं जिनके ऊपर हम पढ़ाई करते हैं, उनको लेकर क्या सोचते हैं राइटर कि उसके अंदर एजुकेशनल जो करिकुलम जो है हमारा, उसके अंदर क्या चेंज होना चाहिए, किस तरह का बदलाव जो है वो, वो देखना चाहते हैं, ताकि education लेने वाले जो हैं आगे सोसाइटी में सर्वाइव कर सके, सक्सेस हो सके, है ना। तो हमारे राइटर के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें इस ऐसे को समझना है। देखिए, सबसे पहले तो हमें इसका एक बेसिक समझना पड़ेगा। education आप जानते ही हैं क्या चीज़ है, है ना। हमारा एक तरह से ये समझिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है लाइफ का, education गेन करना, है ना। अब education जब हम गेन करते हैं, एक फॉर्मल education है ना, उसमें हम वेरियस टाइप के सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं, हाँ, Hindi, English, math, science, S S T, बहुत सारे सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं और इन सब्जेक्ट्स के अलग-अलग बेनिफिट होते हैं, ठीक है। लेकिन हमारे जो राइटर है वो ये कह रहे हैं कि ये जो सब्जेक्ट्स जो पढ़ रहे हो आप, इसके अलावा भी कुछ इसमें इंक्लूड करना चाहिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है, और उसी को आज हम समझने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते। आज का हमारा ऐसे देखिए, जो हमारे राइटर हैं Hilaire Belloc, वो कहते हैं कि स्कूल के अंदर बहुत सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं। हमारा जो स्कूल है ये एक ऐसा इंस्टीट्यूट होता है जो एक बच्चे को प्रिपेयर करता है सोसाइटी में सर्वाइव करने के लिए, सोसाइटी में अपनी एक पहचान बनाने के लिए तैयार करता है। और वहाँ पर बहुत सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं, जैसे कि मैथमेटिक्स है, आर्ट्स है, इंग्लिश है, म्यूज़िक है, हिस्ट्री है, साइंस है, वेरियस मीन्स बहुत सारे। और इन सारे सब्जेक्ट्स को पढ़ते हुए अलग-अलग जो प्रोफेशन है उसके अंदर इंसान जाता है, हाँ, अपनी इनकम के लिए, अपनी लाइफ को बेहतर बनाने के लिए, यानी अलग-अलग प्रोफेशन जो है वो चूज करता है। अब बेलोक जो है वो क्या कहते हैं, बेलोक कहते हैं कि हम इतने सारे सब्जेक्ट पढ़ तो लेते हैं, लेकिन इन सब्जेक्ट से हम अचीव क्या करते हैं। जो आज की जो मॉडर्न सोसाइटी है ना, वो कहना क्या चाह रहे हैं हमें कि आज की जो हमारी मॉडर्न सोसाइटी है, इस मॉडर्न सोसाइटी के अंदर एक इंसान पूरे तरीके से सक्सेस तब होता है जब उसे फ्रॉड करना आता है, समझ रहे हैं, धोखाधड़ी करना।
यानी आज की सोसाइटी के अंदर एक आम इंसान है, ईमानदार इंसान है, उसने बहुत सारी अच्छी अच्छी एजुकेशनल डिग्रियां जो है वो इकट्ठी कर ली हैं, बहुत सारी एजुकेशनल डिग्रीज हैं उसके पास में, लेकिन अगर उसके अंदर चालाकी नहीं है, धोखाधड़ी करना नहीं आता, तो वो बहुत अच्छे से सक्सेस नहीं हो पाता है, क्योंकि कम पढ़े लिखे लेकिन चालाक लोग उससे आगे निकल जाते हैं, चालाकी करके धोखाधड़ी करके उससे आगे निकल जाते हैं। फिर बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे इंसान की पढ़ाई करने का क्या मतलब रहा? यानी यहाँ आपको सटायर देखने को मिलेगा, आयरनी जो है वो देखने को मिलेगी। सटायर कर रहे हैं वो हमारा जो एजुकेशनल सिस्टम है उसके ऊपर कि कुछ बदलाव करना चाहिए, आज की डिमांड है जो उसके हिसाब से काम करना चाहिए। आज आपने देखा होगा एक जो ईमानदार इंसान है, हाँ ईमानदार इंसान उतना सक्सेस नहीं होता जितना कि एक बेईमान आदमी जो है वो सक्सेस हो जाता है। यानी इनका जो नज़रिया है Hilaire Belloc का, वो ये है कि स्कूल में इतने सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाने के बावजूद भी अलग अलग फील्ड्स में सक्सेस लेने के लिए फ्रॉड जो है वो लोग करते ही करते हैं। बहुत ज़्यादा संपत्ति किसी के पास में ना बिना धोखाधड़ी के तो इकट्ठी नहीं हो सकती। उनका मेन जो आ, कहने का मतलब है वो ये है। तो चलिए समझते हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से, स्टेप बाय स्टेप समझेंगे इस ऐसे को, हम लाइन बाय लाइन स्टडी नहीं करेंगे, स्टेप बाय स्टेप हमें ऐसे का पूरा का पूरा ना मतलब समझना है, ठीक है। On an educational reform, देखिए मेन थीम जानते हैं पहले तो ऐसे का मेन थीम क्या है। मेन थीम हमारे ऐसे का है कि यहाँ फ्रॉड जो है ना वो सोसाइटी के अंदर सक्सेस अचीव करने के लिए बहुत ज़रूरी है, मेन थीम है। अब बेलेक जो है वो आर्ग्यू करते हैं इस चीज़ के ऊपर कि सक्सेस जो है हमारी सोसाइटी के अंदर हम तभी गेन कर सकते हैं जब हमें फ्रॉड करना आता। और ये जो फ्रॉड है ना ये स्कूल में कहीं नहीं पढ़ाया जाता, कोई सब्जेक्ट नहीं होता इस नाम का। किसी भी स्कूल के स्टूडेंट को टीचर ये चीज़ें नहीं बताएगा, नहीं समझाएगा, बल्कि फ्रॉड को तो क्या कहेंगे कि ये अच्छी बात नहीं है, फ्रॉड जो है अच्छा नहीं होता, नहीं करना चाहिए। लेकिन आज की मॉडर्न सोसाइटी की डिमांड यही है, क्योंकि मॉडर्न सोसाइटी के अंदर जो इंसान जितना ज़्यादा करप्ट है, जो इंसान जितना ज़्यादा बेईमान है, वो उतनी ही ज़्यादा सक्सेस गेन कर रहा है। यानी मॉडर्न सोसाइटी पर सीधा से सीधा कटाक्ष किया है, प्रहार किया है, है ना। चलिए अब आपको इसको हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक बार इसको देखना है। देखो हमने आपको बताया कि यहाँ पर आयरनी है, ठीक है, सटायर है। सटायर तो आपको सिंपल तरीके से समझ में आ ही रहा है, व्यंग तो हो ही रहा है हमारी मॉडर्न सोसाइटी पर। आयरनी कैसे है, देखो जो हमारा स्कूल है, स्कूल के अंदर एक तरह से फाउंडेशन तैयार की जाती है एक बच्चे की, है ना, बेसिक नॉलेज उसको दी जाती है। अब बेसिक नॉलेज में कह रहे हैं कि एक इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं पढ़ाई जा रही जिसकी वजह से इंसान जो है वो आज कामयाब है। और वो क्या बता रहे हैं, फ्रॉड।
फ्रॉड करना तो सिखाओ उसे, चालाकी करना सिखाओ, धोखाधड़ी करना सिखाओ। अगर वो धोखाधड़ी करना नहीं सीखेगा तो बेचारा किसी ना किसी चालाक आदमी के हाथों हार जाएगा और उसे वो कामयाबी नहीं मिल पाएगी जो कम पढ़ा लिखा फ्रॉड करने वाला इंसान गेन कर लेता है। अब आप समझ ही रहे होंगे कि सीधा सीधा आपका भी ध्यान कहाँ जा रहा है। जो बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, मैं ये नहीं कहती कि मेहनत नहीं है, मेहनत सभी करते हैं, लेकिन सस्ते में चीज़ को खरीदना और तुरंत उसे महंगे में बेच देना, क्या ये फ्रॉड नहीं है? ये भी फ्रॉड है ना। हाँ, किसी भी चीज़ को आसानी से प्राप्त कर लेना, बहुत आसानी से, मतलब जहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में कोई चीज़ मिल रही है उसको सस्ते में वहाँ से उठा लिया, खरीद लिया और जाकर ऐसी जगह पर बेच रहे हैं जहाँ वो कम बिकती है, कम सॉरी जो वहाँ कम मिलती है, और कम मिलती है इसलिए उसे महंगे दाम में बेच रहे हैं क्योंकि वहाँ पर उस, उसकी उपज कम है, तो ऐसी जगह पर जाकर बेच रहे हैं, लेकिन कैसे, बहुत महंगा करके। अब जैसे रिसेंट एग्जाम्पल आप ले लो तो पेट्रोलियम है, पेट्रोलियम है, डीजल है, इनके रेट है राइज हो रहे हैं। गैस हमारी जो एलपीजी गैस, गैस है उसके रेट है बहुत ज़्यादा राइज हो चुके हैं, इतने ज़्यादा हो रहे हैं कि मतलब आप ये मान लीजिए कि लगभग लगभग हर महीने, हर दो तीन महीने में रेट जो है रिवाइज हो जाते हैं और बढ़कर ही दिखाई देते हैं, घटते नहीं है। तो ये जो रेट जो है बढ़ रहे हैं, डिमांड जो है वो भी बढ़ती है, जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है डिमांड भी बढ़ रही है, लेकिन रेट बढ़ने के जो रीज़न है वो सिर्फ यही तो नहीं है कि आ, भाई जो खपत है वो ज़्यादा हो रही है और जो अभी हमें जो मिल रही है, मतलब जैसे डीजल है, सोर्सेज जो हैं वो कम होते जा रहे हैं। सिर्फ रीज़न यही नहीं है, रीज़न इसके पीछे और क्या है, फ्रॉड भी है, है ना। कहीं ना कहीं आपको ज़रूर मिलेगा, कहीं ना कहीं ब्लैक के अंदर इसकी कहीं तो सप्लाई हो रही है जिसकी वजह से यहाँ कमी हो रही है। समझ रहे हैं ना? मेरा समझाने का मतलब ये है कि मेन थीम हमारा जो ये है ना इस ऐसे का, ये आपको रियलिटी से रूबरू कराएगा। वाकई में हकीकत यही है कि सोसाइटी के अंदर अगर सक्सेस होना है, अगर अपनी पहचान बनानी है, तो यहाँ फ्रॉड भी पढ़ाया जाना चाहिए स्कूल के करिकुलम में, लेकिन फिर भी यट फिर भी नहीं पढ़ाया जाता। तो ये है मेन थीम हमारे इस ऐसे का। अब देखिए यहाँ ना फ्रॉड जो है उसको मेन सब्जेक्ट बताया है। फ्रॉड जो है वो है मेन सब्जेक्ट, क्योंकि इस सब्जेक्ट के बिना पढ़ाई जो है वो कहते हैं कि कोई मायने नहीं रखती। आप कितना भी पढ़ाई कर लो, किसी भी चीज़ के ऊपर स्पेशलाइजेशन कर लो, लेकिन अगर आपको फ्रॉड करना नहीं आता, अगर आप फ्रॉड नहीं कर सकते, धोखाधड़ी नहीं कर सकते, तो आप एक कामयाब बिजनेसमैन नहीं बन सकते, आप एक मिलेनियर बिलेनियर नहीं बन सकते। अगर आपको फ्रॉड करना आएगा तो आप बन पाएंगे। ऐसा Hilaire Belloc का पॉइंट ऑफ व्यू है, ठीक है। इसे आप सटायर, आयरनी किसी भी नज़रिए से देख सकते हैं और शायद आप इनके पॉइंट ऑफ व्यू से कहीं ना कहीं इत्तेफाक तो रखते हैं। आज की अगर हमारी मॉडर्न सोसाइटी की बात की जाए तो। चलें आगे देखिए, आयरनी और सटायर की हम बात कर रहे थे बार बार, तो आयरनी और सटायर क्या है देखिए, यहाँ ना बेलेक ने आयरनी और सटायर को यूज किया है। किस लिए? क्योंकि देखो हमारे जो सोसाइटी के जो नॉर्म्स हैं, नियम हैं, जो वैल्यूज हैं, वो कहती हैं कि फ्रॉड नहीं करना चाहिए। फ्रॉड जो है ना वो गलत बात है, गंदी बात है, अच्छी बात नहीं है, नहीं करना चाहिए। हमारी सोसाइटी के नियम तो ये कहते हैं, हमारी वैल्यूज जो हैं वो तो यही कहती हैं, है ना। लेकिन यहाँ पे विडंबना क्या है? विडंबना ये है कि समाज की जरूरत भी तो यही है, सोसाइटी के अंदर कामयाब भी तो यही लोग हो रहे हैं जो फ्रॉड करते हैं। आयरनी है ना, सटायर भी है। सटायर कैसे है कि अगर सोसाइटी के अंदर इसे इंट्रोड्यूस नहीं किया जाएगा तो बेचारे मासूम लोग जिनको नहीं आता फ्रॉड करना वो तो पीछे रह जाएंगे, व्यंग हो गया ना समाज के ऊपर। तो आयरनी और सटायर का बहुत प्यारा कॉम्बिनेशन है यहाँ पे। हम्म, for example he ironically proposes the teaching of fraud in school. देखो आयरनी है ना, विडंबना, कि वो इस चीज को प्रपोज कर रहे हैं कि फ्रॉड जो है वो स्कूल में पढ़ाया जाना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं है कि डिसऑनेस्ट बनाने के लिए, नहीं, बल्कि जो हमारी सोसाइटी है ना उसके अंदर इंसान अपनी जगह बना सके, अपने सोसाइटी के अंदर सक्सेस अचीव कर सके, इसलिए फ्रॉड पढ़ाया जाना चाहिए। तो विडंबना हो गई है ना, और सटायर भी हो गया कि वैसे तो अगर हम सोसाइटी के नियमों की बात करें तो ये गलत चीज़ है, लेकिन सोसाइटी में अपनी जगह बनानी है तो ज़रूरी है, क्योंकि सोसाइटी भरी पड़ी है ऐसे लोगों से जिनके पास में दुनिया भर का फ्रॉड है करने को, यानी धोखाधड़ी है करने को, दिल में छल कपट लिए बैठे हैं जो लोग, सिर्फ अपना मुनाफा देखते हैं जो लोग, है ना, वही ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा पा रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सक्सेस गेन कर पा रहे हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए inclusion of fraud in the curriculum, fraud जो है उसको करिकुलम के अंदर शामिल करना चाहिए, ऐसा बेलेक कहते हैं। बेलेक का विश्वास है कि फ्रॉड जो है वो करिकुलम में शामिल करो, पाठ्यक्रम में शामिल करो, ये स्टूडेंट्स को प्रिपेयर करेगा उस संसार में एंटर करने के लिए जो रियल है, जिसके अंदर जाना है, उसकी रियलिटीज के अंदर एंटर करने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। जिस संसार से रूबरू होने वाला है ना ये इंसान, जिस समाज में रहने वाला है, उस समाज की हकीकत से रूबरू होने के लिए फ्रॉड का आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो फ्रॉड करेगा वही मिलेनियर या बिलेनियर बन सकता है। एक आम आदमी जो सज्जन है, ईमानदार है, एक छोटे से एग्जाम्पल के साथ में ना मैं आपको ये चीज़ समझाना चाहूँगी। जैसे मान लीजिए एक सिंपल सा कोई क्लर्क की पोस्ट पर नौकरी कर रहा है, ठीक है, इस बंदे को कोई चालाकी नहीं आती, बहुत ईमानदार है ये, सिर्फ अपनी सैलरी पर बेस्ड है, बहुत ईमानदारी से अपनी नौकरी कर रहा है। तो भाई कितना कमा लेगा ये, ये कितना कमा लेगा? सिर्फ ये मान के चलो कि ये अपनी फैमिली को सिर्फ है ना खाना दे सकता है, हम्म, और बहुत लंबे टाइम के बाद, नौकरी करने के बहुत लंबे टाइम के बाद में मकान भी बना के दे सकता है, लेकिन जो आज की जो सुख सुविधाएं हैं ना वो प्रॉपरली नहीं दे सकता अपनी फैमिली को, अगर ये ईमानदार है तो। लेकिन यही क्लर्क अगर फ्रॉड करता है, है ना, तो ऐसे ऐसे लोग देखे हैं रियल लाइफ के अंदर भी, ऐसे ऐसे लोग देखे हैं जो फ्रॉड करते हैं और छोटी सी पोस्ट पर काम करते हैं, लेकिन मिलेनियर बिलेनियर बड़े बैठे हैं, बड़ी बड़ी कोठी उन्होंने बना रखी है, अच्छा रुतबा है, बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमते हैं। तो भाई ईमानदारी से तो ये काम नहीं हो सकता। यही कहना है Hilaire Belloc का कि अगर किसी के पास में अचानक बड़ी संपत्ति मिलती है, हाँ अचानक से बड़ा कोई प्रॉफिट उसको होता है, तो ईमानदारी से नहीं हो सकता, धोखाधड़ी के बिना हो ही नहीं सकता। वो इस चीज़ का चैलेंज कर रहे हैं। तो कह रहे हैं हमारे करिकुलम के अंदर शामिल कर दो ना फ्रॉड को, जोड़ दो इस ऐसे के अंदर, वो यही चीज़ का जोड़ दे रहे हैं। अब कंक्लूजन क्या निकलता है ऐसे का, देखिए, on educational, on an educational reform is a compelling critic of societal values and the education system. Education system जो है हमारा, उसमें चेंज करना चाहिए। education में पहले जो चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं, वैल्यूज़ जो सिखाई जा रही हैं, उससे एक ईमानदार इंसान तैयार होगा। वो बहुत नॉलेज वाला हो सकता है, वो स्कॉलर हो सकता है, लेकिन वो बहुत बड़ी संपत्ति का मालिक नहीं बन सकता जल्दी से। हंड्रेड जो लोग हैं उनमें से सिर्फ टू ही ऐसे होंगे जो सक्सेस होंगे ईमानदारी के बेस पे। यानी आपने education की अगर हम अब बात अब हो ही गई है तो आपने देखा सुना होगा कि बहुत सारे ऐसे एग्ज़ाम्स होते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं, जो मतलब फ्रॉड के बेस पे बहुत से लोग मतलब कम्पीट कर लेते हैं, हाँ क्रैक कर लेते हैं उन्हें, पेपर वगैरह पता नहीं कहाँ से परचेज कर लेते हैं, कहाँ से उनको पहले से पता लग जाता है, मतलब ऐसा कुछ। तो ये ईमानदारी का काम तो नहीं है, ये है तो फ्रॉड ही, लेकिन उन्हें तो नौकरी मिल गई, समझ रहे हैं आप। तो कहने का मतलब क्या है कि ये जो education सिस्टम है हमारा, ये चेंज करना चाहिए। इसे अगर चेंज करेंगे ना, और अगर फ्रॉड जो है वो पढ़ाया जाएगा, तो हर आदमी जो है ना वो सक्सेस प्राप्त कर सकता है। फिर बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा इंसान भी परेशान नहीं होगा, क्योंकि जो ईमानदार है, जो सीधा है, सज्जन है, उसने बहुत ज़्यादा पढ़ाई कर ली, खूब पढ़ाई कर ली, लेकिन वो सक्सेस नहीं हो पाएगा ईमानदारी के भरोसे अगर बैठा रहेगा तो। Hilaire Belloc कहते हैं ऐसा। आज का मॉडर्न सोसाइटी जो है वो भी कहती है ये बात। आज की मॉडर्न सोसाइटी के अंदर आप अगर बहुत गहराई से घुसेंगे तो आप देखेंगे कि ईमानदारी से काम करने वाले सौ लोगों में से सिर्फ दो ही सक्सेस होते हैं।
बाकी के 98 जो हैं वो इंतज़ार ही करते रह जाते हैं, उन्हें कुछ हाथ नहीं लगता। लेकिन थोड़ा बहुत अगर धोखाधड़ी वो करते हैं ना, जैसे बिजनेस को ले लो आप, नौकरी को छोड़ो, बिजनेस को ले लो, बिजनेस के अंदर ईमानदार इंसान है, अगर उसने कोई चीज़ पाँच रुपए की खरीदी, फाइव रुपीज़ में खरीदी है कोई चीज़, ठीक है, फाइव रुपीज़ में खरीदी और फाइव रुपीज़ के अंदर ही उसने सेल कर दी, कहाँ प्रॉफिट हुआ उसको? नहीं हुआ ना। फाइव रुपीज़ के अंदर कोई चीज़ खरीद कर और वो फ्रॉड एंड गाइलसम मेथड से उसे सेवन रुपीज़ के अंदर अगर बेच रहा है, टू रुपीज़ का फ्रॉड कर रहा है वो, तो वो पैसा जोड़ेगा। समझ में आया? दो रुपए वो बचाएगा। ऐसा करने वाले ईमानदार जो पाँच की चीज़ पाँच में बेच रहे हैं, वो बेचारे क्या प्रॉफिट कमा लेंगे? इसका मतलब हमारे करिकुलम के अंदर ये चीज़ें सिखानी और समझानी चाहिए, तभी इंसान आज की मॉडर्न सोसाइटी की रियलिटीज़ को फेस कर सकता है। It challenges readers to reflect on these issues and consider the role of education in preparing students for the realities of the world. यही चीज़ मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ कि आज का जो हमारा समाज है ना, उसकी जो सच्चाई है उसके लिए तैयार करना स्टूडेंट्स को जरूरी है, क्योंकि education का मेन एम है क्या? To prepare a student for the realities of the world, यही तो है। और रियलिटीज को फेस करने के लिए जरूरी है ये भी सिखाना, क्योंकि आज की सच्चाई है, मॉडर्न सोसाइटी की सच्चाई है ये, ठीक है। अब इस तरह का जो कंट्रोवर्शियल जो मैसेज है वो देने के बावजूद ये जो ऐसे है क्लियर लैंग्वेज में एक लॉजिकल स्ट्रक्चर लिए हुए हैं, ठीक है। ये जो आर्ग्यूमेंट इसके अंदर आपके सामने प्रेजेंट किया है ये कहीं ना कहीं हमारी मॉडर्न सोसाइटी को अपील करता है, है ना। तो ये इसका मेन कंक्लूजन निकल के आता है। यहाँ पर इस ऐसे में कुछ एक एग्जाम्पल देते हैं वो बिजनेस के। हाँ, अब बिजनेस की बात करते हैं, हाँ, उसके साथ साथ वो इस तरह की बातें करते हैं कि किस तरीके से एक इंसान जो है वो फ्रॉड करता है अगर, तो एकदम से अचानक से बहुत बड़ी संपत्ति का मालिक बन जाता है, सस्ता सामान खरीद कर महंगा बेचता है, इस तरीके से। तो ये सब चीज़ें हैं ना, ये एक तरह से हमारे सामने क्या प्रेजेंट कर रही हैं, ये प्रेजेंट कर रही हैं कि हमें इम्पॉर्टेंस देनी चाहिए क्रिटिकल थिंकिंग को और एथिकल बिहेवियर को। ओके, एथिकल यानी जो नैतिक हमारा बिहेवियर होना चाहिए सोसाइटी में, उसके ऊपर जोर देना चाहिए। यानी वैसे अगर हम समाज की बात करते हैं, हमारी आ, शिक्षा की बात करते हैं, अगर शिक्षा के मेन जो मुख्य बोलते हैं उद्देश्य, एम जो होते हैं, उनकी अगर हम बात करते हैं तो एक अच्छा सच्चा नागरिक बनाना होता है एम, है ना। लेकिन अच्छा और सच्चा नागरिक होना एक पोल्स अपार्ट वाला काम हो गया, यानी एक सक्सेस आदमी और एक ईमानदार आदमी, they both are poles apart.
आज की मॉडर्न सोसाइटी के हिसाब से अच्छा और सच्चा बन जाएगा, लेकिन सक्सेस नहीं हो पाएगा। आज की जो मॉडर्न सोसाइटी है ना, वो यही कहती है। तो कहीं ना कहीं Hilaire Belloc का जो ये सटायर है वो आज के हिसाब से सूटेबल है। हाँ, तो ये था हमारा आज का वीडियो आज के इस टॉपिक पर बेस्ड। अगर आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर किया कीजिए और प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने में कुछ भी पैसा नहीं लगता आपका, एक सब्सक्राइब का बटन दबाना है और इस फैमिली का मेंबर बन जाना है। Thanks for watching.